वहीं कांग्रेस ने 28 दिसंबर को अपने स्थापना दिवस पर मार्च निकालने का फैसला किया है। सभी राज्यों की राजधानी में भारत बचाओ सविधान बचाओ मार्च कांग्रेस निकालेगी। तो कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल ने कहा कि दिल्ली में हुई भारत बचाओ रैली की सफलता के बाद ये कदम उठाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ विरोध दर्ज कराएँगे। तो जहाँ एक तरफ देश भर के कुछ चुनिंदा लोगों में इस बिल को लेकर, इस कानून को लेकर गुस्सा है, तो दूसरी तरफ अब मोदी सरकार के खिलाफ कांग्रेस की तरफ से मोर्चा खोला जाएगा। 28 दिसंबर को कांग्रेस भारत बचाओ मार्च निकालेगी। तो भारत बचाओ सविधान बचाओ मार्च यहां पर इसको नाम दिया गया है, जिसका मुख्य एजेंडा कहीं ना कहीं सीएए के खिलाफ माना जा रहा है। तो राज्यों की राजधानी में कांग्रेस की तरफ से मार्च निकाला जाएगा। तो कांग्रेस महासचिव वेणुगोपाल की तरफ से ये जानकारी दी गई है। तो मोदी सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ, क्योंकि लगातार सीएए के जो विरोध है वो कांग्रेस की तरफ से भी किया जा रहा है और साफ तौर पर इस कानून को धर्म के आधार पर देश के लोगों को बांटने का आरोप कांग्रेस मोदी सरकार पर लगा रही है। और अब इन्हीं आरोपों के साथ भारत बचाओ सविधान बचाओ का मार्च कांग्रेस की तरफ से 28 दिसंबर को अपने स्थापना दिवस के मौके पर किया जाएगा। तो मोदी सरकार के खिलाफ अब कांग्रेस ने मोर्चा खोल दिया है। 28 दिसंबर को कांग्रेस ये मार्च निकालेगी, जिसको लेकर तमाम तैयारियां जो हैं वो की जा रही है और इस मार्च को भारत बचाओ सविधान बचाओ नाम दिया गया। तो 28 दिसंबर को कांग्रेस का स्थापना दिवस है और इसी दिन, इस दिन को और अहम बनाने के लिए ये मार्च कांग्रेस की तरफ से निकाला जाएगा और इस मार्च को भारत बचाओ सविधान बचाओ का नाम दिया गया।